एक जंगल में नाग नागिन खेल रहे थे तभी उन पर सपेरे की नजर पड़ती है। ये नाग बहुत शक्तिशाली है इसे कैद करके अपने साथ ले जाओंगा। सपेरा नाग के पास जाता है सपेरे को देखते ही नाग नागिन भागने लगते हैं। तभी सपेरा नाग को बुतल में कैद कर लेता है और अपने साथ लेकर चला जाता है। ये देख नागिन बहुत गुस्सा हो जाती है। कुछ देर बाद दो साब आते हैं नागिन उनको सारी बात बताती है। जब तक मेरा पती नहीं मिलेगा गाव के सारे लड़कों को कैद कर लू। दोनों साब एक एक करके सभी गाव वालों को लाने लगते हैं। ये सब सुनकर गाव वाले घबरा जाते हैं। इधर रामु नागिन की कही हुई बात जाकर सरपंच को बता देता है। रामु की बात सुनकर सरपंच गाव वालों के साथ सपेरे के पास जाता है। ऐ सपेरे नाग को छोड़ दे वरना। दोस्तो इसके बाद जो हुआ वो देखने से पहले। सपेरा सरपंच की बात नहीं सुनता है। तबी सारे गाव वाले मिलकर सपेरे को मार देते हैं सपेरे के मरते ही नाग आजाद हो जाता है।